हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में CRYSTALS के बारे में बात करेंगे कि क्या CRYSTALS सच में वर्क करते हैं। अब जब भी हम यूनिवर्स की किसी भी चीज़ को समझना चाहते हैं, हम एनर्जी, फ्रीक्वेंसीज एंड वाइब्रेशंस की बात कर रहे हैं। अगर हम ह्यूमंस की बात कर रहे हैं, इंसानों की बात कर रहे हैं, तो किस तरह से हम एनर्जीज को एम्पलीफाई करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। आपने देखा होगा आप अपने लाइफ में कई बार लोगों की एनर्जीज एब्जॉर्ब करते हो या अपने अंदर स्टोर कर रहे हो या दे रहे हो एनर्जीज। हम अपनी एनर्जीज भी दूसरों को देते हैं, ट्रांसमिट करते हैं। तो हम किस तरह से एनर्जेटिक वे में काम कर रहे हैं। तो जिस तरह से ह्यूमन बींग्स एनर्जेटिक वे में काम करते हैं, वैसे ही CRYSTALS भी होते हैं। इनका अपना ब्लूप्रिंट होता है। ये लिविंग कॉन्शियसनेस रिकॉर्ड्स होते हैं। तो जो पास्ट में भी चीज़ें हुई है उनके रिकॉर्ड्स CRYSTALS होल्ड करते हैं। हम जानते हैं कि ये अर्थ से निकलते हैं तो इनका अर्दी वाइब्रेशन होता है। बहुत सारे पर्पसेस के लिए हम CRYSTALS को यूज़ करते हैं। इमोशनल, फिजिकल, मेंटल, स्पिरिचुअल, हर तरह से डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के लिए हम CRYSTALS को यूज़ कर सकते हैं। अब नो डाउट CRYSTALS बहुत ही पावरफुल होते हैं, बट ये एक टूल है जो हम यूज़ कर रहे हैं। CRYSTALS न्यूट्रल होते हैं, न्यूट्रली चार्ज होते हैं। जब हम इन्हें प्रोग्राम करते हैं, जब हम इन्हें इंटेंशन डाल के यूज़ करते हैं, तब ये हमारे लिए काम करते हैं। सो CRYSTALS को जब हम किसी एनर्जी के साथ कंबाइन करते हैं, ये बेस्ट वे में हमारे लिए वर्क कर सकते हैं। बहुत कम लोग ये जानते हैं कि हमारे अंदर के CRYSTALS हम एक्टिवेट करते हैं। जब भी हम किसी क्रिस्टल की एनर्जी के साथ जुड़ते हैं, हमारे अंदर के CRYSTALS हम एक्टिवेट कर रहे हैं। हम जानते हैं कि जब भी हम इस अर्थ बॉडी पे आ रहे हैं, धरती पे आ रहे हैं, तो हमारे अंदर डीएनए है, वो रिकॉर्ड्स होल्ड कर रहा है। जो भी पास्ट के हमारे बर्थ्स रह चुके हैं, वो सारा रिकॉर्ड हमारा डीएनए होल्ड करता है, जिसके अंदर क्रिस्टलाइन प्रॉपर्टीज होती है। जैसे हम स्पिरिचुअली भी अपने आप को ग्रो करते जाते हैं, तो डीएनए हमारा जैसे लाइट अप हो रहा है, जैसे हम लाइट बॉडी में अपने आप को कन्वर्ट कर रहे हैं, वैसे वैसे हम कार्बन बेस्ड बॉडी से सिलिका मैट्रिक्स डीएनए टेम्पलेट में कन्वर्ट हो रहे हैं। या हम बोल सकते हैं ओरिजिनल ह्यूमन क्रिस्टलाइन ब्लूप्रिंट में हम अपने आप को लेकर जा रहे हैं, जो हमारा ओरिजिनल ब्लूप्रिंट है। तो यहाँ पे हम अपने अंदर के CRYSTALS को एक्टिवेट करते हैं। जैसे हम बाहर से CRYSTALS की एनर्जीज के साथ जुड़ते हैं, आपने देखा होगा आप किसी पर्टिकुलर क्रिस्टल से कई बार एक स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन महसूस करते हो। वो इसलिए होता है क्योंकि कहीं ना कहीं वही सारी क्वालिटीज हम अपने अंदर सबकॉन्शियसली मिसिंग समझते हैं। तो हमें एक नीड आती है कि हमें ये टाइप के पर्टिकुलर CRYSTALS की ज़रूरत है।
फॉर एन एग्ज़ाम्पल अगर आप एमेथिस्ट क्रिस्टल के लिए एक स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन फील करते हो तो सबकॉन्शियसली आपके अंदर उन चीज़ों की ज़रूरत है जो एमेथिस्ट के क्वालिटीज़ होते हैं, जैसे इंट्यूशन को एनहांस करना, इम्यून सिस्टम को बैलेंस करना, या फियर्स को रिलीज़ करना, एंगर इश्यूज़ को रिलीज़ करना, एंजाइटी को रिलीज़ करना, मैनिफेस्टेशंस अपने इंक्रीज करना, मास्टर मैनिफेस्टर बनना। तो अगर किसी भी CRYSTALS के लिए आप एक स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन फील कर रहे हो तो आप समझ जाइए कि आप वो CRYSTALS को इसलिए चूज़ कर रहे हो क्योंकि सबकॉन्शियसली आप चाहते हो कि उस क्वालिटीज़ को अपने अंदर लेना। हम अट्रैक्ट करने के लिए CRYSTALS यूज़ कर सकते हैं। अगर लव अट्रैक्ट करना है, मनी अट्रैक्ट करना है, या बॉडी को आपको डिटॉक्स करना है, ईएमएफ रेडिएशंस जो होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्रीक्वेंसीज, उनसे अपने आप को प्रोटेक्टेड रखना है, अपना इंट्यूशन इंक्रीज करना है, स्पिरिचुअली अपने आप को ग्रो करना है, या फिजिकली आपको कुछ चाहिए जैसे वेट लॉस करना है, या कोई हेल्थ इशू है, थायराइड, डायबिटीज़, पीसीओडी, तो हेल्थ इश्यूज के लिए भी हम CRYSTALS को यूज़ कर सकते हैं। प्रोटेक्शन करने के लिए आप CRYSTALS को यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी आप CRYSTALS को यूज़ कर रहे हैं उसमें आपको इंटेंशन अपना डालना है। यूज़ करने के पहले आपको प्रोग्राम करना है, अपना इंटेंशन डालना है। बेस्ट वे में CRYSTALS आपके लिए फिर काम करने वाले हैं। आप कोई मोडालिटी यूज़ कर रहे हो, CRYSTALS यूज़ कर रहे हो, ये सब हमारे लिए टूल है। पावर आपके अंदर है। आप कोई क्रिस्टल को भी यूज़ कर रहे हैं या आपके अंदर की एनर्जीज को एक्टिवेट कर रहे हैं, तो जिस तरह से आप इंटेंशन डाल रहे हो, आप अपनी एनर्जी डाल रहे हो, वैसे ही CRYSTALS आपको हेल्प करने वाले हैं। और दूसरी चीज़ है बिलीव। मैंने अक्सर देखा है कि जो बिलीव रखते हैं कि उनके लिए CRYSTALS काम करेंगे, उनके लिए CRYSTALS डेफिनेटली काम करते हैं। तो आपका बिलीव होना ज़रूरी है CRYSTALS को यूज़ करने के लिए। अगर आप कोई भी क्रिस्टल यूज़ कर रहे हो उस पर आपको फेथ नहीं है, बिलीव नहीं है, तो वो CRYSTALS आपके लिए काम नहीं करने वाले हैं। सो आपको अपने अंदर के पावर को रियलाइज़ करना है। पावर आपके अंदर है। CRYSTALS एक टूल है जो हम यूज़ करते हैं। CRYSTALS की एनर्जीज को हम इंटेंशन से एक्टिवेट करते हैं, इसलिए वो हमारे लिए मैजिकल वे में काम करते हैं। और अगर हमारा बिलीव होता है CRYSTALS पे तो बेस्ट वे में ये हमारे लिए रिजल्ट्स भी लेकर आते हैं। मैं पर्सनली भी CRYSTALS को यूज़ करती हूँ, मैं सराउंडेड रखती हूँ CRYSTALS से अपने आप को। मुझे इनके एनर्जीज के साथ वर्क करना पसंद है। क्रिस्टल थेरेपी में भी हम CRYSTALS को यूज़ करते हैं, रेकी में भी हम CRYSTALS को यूज़ करते हैं, एंजल थेरेपी में भी हम CRYSTALS को यूज़ करते हैं। तो CRYSTALS एज अ टूल हम यूज़ कर रहे हैं और हम अपने अंदर के पावर्स को एक्टिवेट कर रहे हैं CRYSTALS के हेल्प से।
तो जब भी हम क्वेश्चन पूछते हैं कि CRYSTALS सच में WORK करते हैं, तो यहाँ पे आपको ये समझना है कि CRYSTALS तभी WORK करते हैं जब हम एक राइट इंटेंशन CRYSTALS पे डालते हैं और हमारा बिलीव होता है कि वो हमारे लिए WORK करेंगे। और जो लोग मेरे साथ ऑलरेडी जुड़े हुए हैं वो जानते ही होंगे कि मेरा ऑनलाइन छोटा सा मेटाफिजिकल शॉप है जिसमें CRYSTALS, हर्ब्स, एसेंशियल ऑयल्स ये सब रहते हैं। CRYSTALS को लेके अगर आपको कोई स्पेसिफिक क्वेश्चंस है तो आप डेफिनेटली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मैं अपनी वेबसाइट का लिंक भी शेयर कर रही हूँ डिस्क्रिप्शन में। So thank you everyone, thanks for watching. नमस्ते।